पाकिस्तान से लौटे नवजोत सिंह सिद्धू की मुसीबतें खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। अपने बयानों की वजह से चर्चा में रहने वाले पंजाब सरकार में कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू के लिए अब पाकिस्तान से मिला एक गिफ्ट गले की फांस बन गया है। पाकिस्तानी पत्रकार से मिले एक तोहफे के कारण सिद्धू एक नए विवाद में घिरते नजर आ रहे हैं। दो पशु प्रेमियों ने वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो में शिकायत देकर पंजाब के मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ कथित तौर पर भूसा भरा काला तीतर रखकर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के उल्लंघन का आरोप लगाया है। इस अधिनियम के तहत उन पर कार्रवाई की मांग की गई है। ये पक्षी सिद्धू को एक पाकिस्तानी पत्रकार ने तब भेंट किया था जब वो करतारपुर कॉरिडोर के शिलान्यास समारोह में भाग लेने पाकिस्तान गए थे। सिद्धू ने 12 दिसंबर को भूसा भरा ये काला तीतर पंजाब के मुख्यमंत्री amarinder singh को भेंट कर दिया था। हालांकि पता चला है कि अमरिंदर ने वन्य जीव विभाग से ये जानकारी मांगी है कि क्या वो इस पक्षी को रख सकते हैं। वन्यजीव कार्यकर्ता नरेश कादियान ने कहा कि सिद्धू द्वारा वन्यजीव संरक्षण कानून का उल्लंघन किए जाने के लिए मैंने वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो में शिकायत की है। आपको बता दें कि वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो पर्यावरण मंत्रालय के तहत आने वाला एक संवैधानिक निकाय है और ये संगठित वन्यजीव अपराधों पर कार्रवाई करता है। इसी तरह की शिकायत लुधियाना निवासी पशु कार्यकर्ता संदीप जैन ने भी दर्ज कराई, जिसमें उन्होंने इस मामले की जांच और सिद्धू के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। जैन ने अपनी शिकायत में कहा है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत काला तीतर एक संरक्षित प्राणी है। अब देखना होगा कि इस मामले में सिद्धू के खिलाफ आगे क्या एक्शन लिया जाएगा। तब तक के लिए सिद्धू की मुसीबतें तो जरूर बढ़ गई हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत तक।